हेलो नमस्कार आदाब सत श्री अकाल। मैं Anchor Paresh फिर एक बार आप लोगों का स्वागत करता हूँ नागपुर इन्फो में। जी हाँ और वैसे सभी को पता है संक्रांति यार ओका टोकार चिल्ला रहे और मैं आया हूँ यहाँ क्योंकि मैं इनका बहुत बड़ा फ़ैन हूँ। जी हाँ एक नई मराठी मूवी आई है जिसका नाम है ती सध्या काय करते उसके डायरेक्टर पूरे एक्टर्स मेरे साथ यहाँ पर हैं। सो सर वैसे मैं आपका सच में बहुत अच्छा बहुत बड़ा फ़ैन हूँ और आज आप आए मुझे बहुत अच्छा लग रहा है सर। तो पहले मूवी के बारे में पहले कि अ, सर ती सध्या काय करते नॉर्मली एक ऐसी ऐसा वर्ड है जो हम साधारण ज़िंदगी पर इस्तेमाल करते हैं उसका उस शब्द का और एकदम से सीधा उसके ऊपर एक मूवी बना ली और आप उसमें लीड एक्टर में हैं सो कैसा लगा उस मूवी में काम करके?
पहले तो Paresh तुम्हें और तुम्हारे सब हमारे सब प्रेक्षकों को मकर संक्रांत की बहुत बहुत शुभकामनाएं। और ती सध्या काय करते मराठी फिल्म आहे आणि या मराठी फिल्ममध्ये नावातच गंमत आहे. सगळेजण हा नेहमी विचार करत असतात प्रत्येक वेळेला की बाबा तो सध्या काय करतो, ती सध्या काय करते, ह्याचं काय चालू असेल, त्याचं काय चालू आहे. अशा पद्धतीमध्ये सरांना एक विषय सुचला मला असं वाटतं आणि कुठल्या तरी रियुनियन असते स्कूलचं कॉलेजचं, त्याच्यामध्ये हा विषय सुचला असेल असं मला वाटतं. कारण प्रत्येकाला आपले गमती गमतीत विषय होतोच. Paresh तूही बरंच बघत असेल, आपण मित्र भेटतो, मग काय चाललंय तुझं, काय चाललंय, तो सुरेश काय करतो, तो रमेश काय करतोय, मग ती काय करते, तर तिकडे हा विषय येतोच, ती सध्या काय करते. सो हा फिल्म, ही जी फिल्म आहे ही माझी नाही, ही तुमची फिल्म आहे, तुम्ही स्वतःला पडद्यावर बघणार आहात अशी फिल्म आहे.
नहीं सर वैसी तो एक बात है उसको जब पोस्टर देख के ही ऐसा लग रहा है यार कितना बढ़िया काम किया होगा कलाकारों ने सिर्फ वो बैनर देखकर ही लग रहा है। एक ही नाम है सर ती सध्या काय करते। अब इन्होंने जैसा बता दिया कि ती सध्या क्या करते हम नॉर्मल ज़िंदगी में वो ज़्यादातर इस्तेमाल करते हैं सब एक दूसरे को बोलते हैं। आपने क्या सोचा कि हाँ बिल्कुल हमने बनाई ली फिल्म?
अ, जब मैं फ़िल्म बना रहा था तब मुझे ऐसा लगा था कि अगर ये सवाल मुझे अ, आ सकता है तो ये सवाल हर एक के जहन में आ सकता है कि वो आजकल क्या करती है। तो वो आजकल क्या करती है ये सबके दिल के करीब का सवाल है। अ, अगर सबके दिल के करीब का सवाल है तो इस पर अगर मूवी बनाई जाए तो हर एक जन जिसने प्यार किया है, मैं हमेशा ये कहता हूँ कि अपन किमान एकदा तरी प्रेमात पडतो, कम से कम एक बार तो सब कोई प्यार में गिरता ही है, उभरता भी है। तो हर उसके लिए जो उभरा हुआ है या गिरा हुआ है प्यार में, उसके लिए ये फिल्म बहुत इम्पोर्टेंट है।
उभरे हुए से सर एक बात है अभी अभी नया नया कलाकार उभर रहा है। जी उभरते हुए कलाकार और या, इनके बारे में बता दूं आपको इनके जो पिताजी थे बड़े दिग्गज कलाकार हैं जिनका नाम लक्ष्मीकांत बेर्डे जी है और उनके ये पुत्र है। सो आज आपको देख के भी बहुत अच्छा लगा और मेरी सिस्टर बोल रही थी लक्ष्मीकांत बेर्डे जी के लड़के ने कोई मूवी में काम किया मैं सोच रहा था कौन सा है कौन सा है भाई देख के अच्छा लगा।
Thank you so much.
कैसा लगा मूवी में काम करे पहली बार?
सो मूवी में जब सर ने मुझे ऑफ़र की मूवी तो मैं थिएटर कर रहा था। तो तो सर ने बहुत अच्छा कॉन्सेप्ट मुझे बताया। मेरे दिमाग में पहले से कुछ चीज़ें थी कि यार कि यार मेरी डेब्यू मूवी है तो कैसी होनी चाहिए। पहले से कुछ चीज़ें ये थी, पर बहुत अलग निकली मूवी उससे। सर ने मुझे कॉन्सेप्ट जब बताया तो मुझे बहुत अच्छा लगा। एक काफ़ी रियल और काफ़ी रिलेटेबल कॉन्सेप्ट है ये। और मुझे करते वक्त बहुत मज़ा आया। मैंने बहुत कुछ सीखा। एक एक्टिंग के टेक्निक्स की टेक्निक्स क्या होते हैं, फिल्मिंग के टेक्निक्स क्या होते हैं, मैंने बहुत चीज़ें सीखी। अभी भी सीख रहा हूँ, हमेशा सीखता रहूँगा। और मुझे लगता है कि it was a really good process. मुझे बहुत हमेशा से सपना था मेरा खुद को बड़े पर्दे पे देखने का, और वो इस फिल्म से साकार हो गया।
सीधी सीधी बात है यार, इतने बड़े कलाकार के बेटे हो यार, सपना तुम्हारा काय का सपना, तुमने तो घर पे थिएटर खोल देना है। <laughs> सर और एक बात कि आपके बारे में लोग जितना जानते हैं और जितना मैं जानता हूँ कि आपकी कास्टिंग में कोई सवाल ही नहीं उठा सकता हमेशा का। और इस बार ऐसा तो नहीं है सर कि लक्ष्मीकांत सर का लड़का है ले लिया, मैम वो सिंगर थे ना, इसमें जो कलाकार है आर्या, उन्होंने पहले सिंगिंग में अपना करियर बनाया, उसको ले लिया, ऐसा तो कुछ नहीं।
ऐसा बिल्कुल नहीं है, क्योंकि आप किसके बेटे हो या आप अच्छा गाना गाते हो, इस क्वालिफिकेशन पर कभी भी कास्टिंग होती नहीं है। अभिनय बहुत थिएटर कर चुका था, कर रहा था जब मैं अभिनय से मिला था। इंटर कॉलेज थिएटर बहुत कर रहा है, अभी भी वो बहुत इंटर कॉलेज थिएटर कर रहा है। जिस रोल के लिए जो चेहरा जस्टिस करता है उसको पहले मिला जाता है, फिर उसके बाद ये तय किया जाता है कि वो इस काबिल है, will he be able to perform so well. जब आपको पता चलता है कि चेहरा तो क्वालिफाई हो ही रहा है रोल के लिए, इसके इसके अलावा वो बंदा थिएटर भी करता है, वो मतलब डांस भी अच्छा कर लेता है, and he has a legacy of a superstar, फिर सोने पे सुहागा है यार, चारों उंगलियां घी में सर कढ़ाई में, और क्या चाहिए।
इसीलिए तो सर तीन दिन में इतना अच्छा बजट बना लिया पिक्चर ने। <laughs> और वैसे और एक सर, इस मूवी में देखा जाए तो बैनर में मैंने देखा कि तीन पड़ाव दिखाई दे रहे हैं कि तीन तीन अलग का स्टोरीज लग रही है। सर आपका सबसे ऊपर में था, वो तो रहना ही है, <laughs> नाम से काम चलता है। तो सर आपका क्या किरदार है इसमें और कैसा रोल रहा है आपका?
ये फिल्म में मेरा नाम अनुराग है और ये अभिनय जो कर रहा है वो मेरा कॉलेज का पार्ट कर रहा है। और रिदित्य राजवाड़े जो सतीश राजवाड़े का लड़के हैं, वो मेरा स्कूल का पार्ट कर रहा है। तो मुझे ऐसा लग रहा है कि ये जो अनुराग है ये तीन अनुराग है। एक अनुराग जो एक्सपीरियंस अनुराग है, एक कॉलेज का, एक स्कूल का है। वैसे ही निर्मोही है, फिर आर्या है और तेजश्री है, तो वो तन्वी का पार्ट कर रही है। तो मुझे ऐसा लगता है कि यह हम एक किरदार है जो निभा रहे हैं, जो स्कूल से आज तक, मतलब मेरे एज तक जितना एक्सपीरियंस आ चुका है उसके ऊपर की ये फिल्म है।
बहुत खूब सर वैसे तो मैं आपको वैसे मैं बोल रहा हूँ ना सर शब्द नहीं है मेरे पास इतना बड़ा फ़ैन हूँ। भाई तुम्हारी किस्मत बड़ी अच्छी है आज थोड़ा थोड़ा सा जेलस फील हो रहा है मुझे कि पहली फ़िल्म मिली और पहली फ़िल्म में प्यार करने वाला काम मिल गया यार। कैसा लगा?
नहीं वो तो मेरे ख्याल से हर डेब्यूटेंट का ड्रीम होता है कि यार पहली फ़िल्म अपनी रोमांटिक हो। तो मेरा भी मेरा भी शायद से मेरा भी ड्रीम था कि मेरी भी रोमांटिक हो। एक आइडियल एंट्री थी एक आइडियल गा, रोमांटिक गाना था डांस था ऐसे कुछ सीन्स थे जो दिल को छू के जाए तो बस और क्या चाहिए।
एक से ज़्यादा हीरोइंस भी थी।
<laughs> वो, वो मुद्दा तो मैं बोलना ही भूल गया। फ़िल्म एक्सेप्ट कर की की मैंने सर स्क्रिप्ट बता रहे थे बता रहे थे बता रहे थे मेरे को अच्छी लगी अच्छी फ़िल्म है सर। अब मैं सर ने बॉम्ब फोड़ा आपकी तीन हीरोइंस होगी। मैंने बोला sir I am doing your film.
Sir इसके दिमाग में क्या ख्याल होगा मैं बताता हूँ। आपने स्क्रिप्ट बता रहे हो स्क्रिप्ट बताने में नॉर्मली बहुत हो गया आधा घंटा तक इंसान सुनते रहता है सुनते रहता है ज़्यादा हो गया। हम्म, वो भी आप बता रहे हो करके। फिर बाद में जैसे ही आपने बोला देखा उन बताने का उनका तरीका देखा आपने? जैसे आपने बोला कि तीन हीरो तीन हीरोइन है बस डन। तो मेन रीज़न वो था। यस
मेन रीजन तो मतलब वो that was one of the reason बोलते हैं ना cherry on the top of the cake. Script ही इतनी अच्छी थी कि मैं पहले ये कि नहीं मैं पहले डिसाइड कर लिया था कि यार ऐसा डेब्यू होना चाहिए अपना ऐसा करना चाहिए अपनी ये फ़िल्म। मैं सर ने जब तीन हीरोइन बोला तब तो बोला कुछ भी हो मैं सब छोड़ छाड़ के ये फ़िल्म करने वाला हूँ।
अभी थोड़ी देर पहले मेरे को किसी ने बोला कि भाई मैं पहले ये करता था और वो कुछ करने लगा है तो मैंने उसको कहा था कि ज़िंदगी बदल देने वाले मौके ज़िंदगी में बार बार नहीं आते। सो आपको बहुत बढ़िया मौका मिला और आपने नहीं छोड़ा। तो भाई
नहीं एक्चुअली इसका पूरा क्रेडिट मेरे मॉम को जाता है। मॉम का डिसीजन था, मॉम बहुत पीछे लग गई। मैं, मैं मेरा पहले से डिसाइडेड था पहले ग्रेजुएशन करते हैं सब एजुकेशन कंप्लीट करके खुद को अच्छे से डेवलप करके बाद में फ़िल्म में लॉन्च होते हैं। तो मॉम ने बोला कि नहीं ये ये सही मौका है, ये बहुत अचानक हो रहा है, अचानक होने वाली चीज़ें बहुत अच्छी होती है। जी कर रही है, सतीश राजवाड़े डायरेक्टर है, तो मैं ऑब्वियसली उनको ना नहीं बोल पाया, ना मैं सतीश सर को ना बोल पाया, ना मैं किसी को ना बोल, बोल नहीं बोल पाया। It was a dream come true for me.
Sir Nagpur info के दर्शकों से आप क्या कहना चाहेंगे?
अ, मैं ये कहना चाहूँगा कि अ, हमने इस साल की शुरुआत में एक लव स्टोरी आपके साथ सामने लेके आ रहे, तो आपका पूरा साल फुल ऑफ लव स्टोरीज जाए। मैं अ, दिल से मेरी ये तमन्ना है कि आप बार बार प्यार में गिरिए, लगातार प्यार में गिरिए, प्यार में उभरिए। Make a lot of love stories because life is full of love.
Boss क्या कहना चाहोगे नागपुर इन्फो के दर्शकों को?
मैं ये कहना चाहूँगा कि एक रॉबिन विलियम्स की काफ़ी मशहूर लाइन है कि engineering maths is all is all you need to survive but love is what we live for. So love की फ़िल्म है तो जाके देखिए, एंजॉय कीजिए, अपनी न्यू ईयर की शुरुआत प्यार भरी कहानी से कीजिए ताकि पूरा पूरा साल आपका प्यार भरा जाए।
वैसे सर लड़कियाँ बहुत चाह रही है आप हमारे नागपुर के आपको तो उनके लिए क्या कहना चाहेंगे आप?
<laughs> मैं चाहूँगा कि वो फ़िल्म देखे, एंजॉय करे। दिन में दो घंटे निकालिए और वो दो घंटे आपके पूरे साल के लिए काफ़ी है।
इतना प्यार लाए हैं दो घंटे में तो भाई मैं तो ज़रूर जाने वाला हूँ और आप लोग जा रहे हो ना? अरे पता है सर ये नागपुर वाले हैं बिल्कुल ऑरेंज सिटी वाले इतना प्यार करते हैं कि थोड़ा सा अगर आप हाथ दे दो कंधे पे बढ़िया दे। आपने बता दिया ये पूरी हाउसफुल करके रखें। इतना आ, कम समय में इस फ़िल्म में इतना अच्छा बजट कमा लिया है मैं सर दुआ करता हूँ कि और आगे भी ये जम के चलने वाली है धमाल मचाने वाली है। सो प्लीज़ घर में बैठे मत रहो संक्रांति इसका मतलब क्या होगा भैया थिएटर जाओ टिकट बुक करो और देखो अपने बॉयफ्रेंड के साथ चले जाना थोड़े जुगाड़ जम जाएगा ठीक है? सो अभी के लिए बाय।